हेलो फ्रेंड्स, environment की सीरीज में आपका स्वागत है और environment current affairs 2017 का ये पार्ट थ्री है। सबसे पहले हम कुछ क्वेश्चंस देखते हैं जो कि आज ही के स्लाइड पे बेस्ड हैं, लेकिन पहले हम चेक कर लेते हैं जो कि पुराना करंट अफेयर है। तो आप ये चेक कर लीजिए कि आप जानते हैं कि नहीं पुराना करंट अफेयर अभी तक। ऐसे क्वेश्चन UPSC में पूछे जा सकते हैं और चूँकि कई सालों पास्ट के करंट अफेयर से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं तो ये वाला क्वेश्चन अगर आप नहीं लगा पा रहे हैं तो बिल्कुल आपको ज़रूरत है पुराने करंट अफेयर पढ़ने की, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन बिल्कुल आ सकते हैं। पहला question, with respect to genetic engineering which of the following is are correct. Statement number one, barnase gene से मेल स्टेरिलिटी होती है। Statement number two, cry one A C gene use किया जा सकता है अमेरिकन बॉलवर्म इंसेक्ट के खिलाफ। तीसरा statement, T M A twelve gene can protect against white fly. चौथा statement, bar gene can protect against endosulfan. इनमें से कौन कौन से स्टेटमेंट सही हैं ये आपको बताना है। अब देखिए आप लगा पाते हैं कि नहीं, मैं आपको आगे बढ़ाऊंगा, चिंता मत कीजिए अगर आप नहीं लगा पा रहे हैं तो। क्वेश्चन नंबर टू, इनमें से कौन से स्टेटमेंट या स्टेटमेंट्स सही हैं। पहला स्टेटमेंट, सीवीड एक प्रकार की अलगी होती है। दूसरा, कुछ सीवीड ह्यूमन फूड के रूप में इस्तेमाल किए जा सकते हैं। तीसरा स्टेटमेंट, वर्ल्ड का लार्जेस्ट मरीन पार्क जो है वो रॉस सी में लोकेट करता है जो कि अंटार्कटिका के आसपास है। चौथा statement, Ross Sea one of the busiest sea है सदर्न हेमिस्फीयर में। तो इनमें से कौन सी स्टेटमेंट है, क्या आप इसको लगा पा रहे हैं? अगर नहीं लगा पा रहे हैं तो कोई बात नहीं, आज हम पढ़ेंगे। अगर लगा पा रहे हैं तो इसका मतलब आपने करंट अफेयर ऑलरेडी पढ़ रखा है। तो हम स्टार्ट करते हैं। पहला है आर्टिकल, वो है D M H eleven, Dhara mustard hybrid eleven. UPSC इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछ चुका है ऑलरेडी और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट और काफ़ी कंट्रोवर्शियल भी है। दरअसल ये जो वैरायटी है ये एक मस्टर्ड की वैरायटी है जो कि Indian scientist professor Deepak Pental, जो कि डी यू के हैं, यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली, उन्होंने डेवलप की थी। इस प्रोजेक्ट को National Dairy Development Board of India और डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी डीबीटी के द्वारा फंडिंग मिली थी। ठीक है, अब क्या हुआ था कि डी एम एच इलेवन को अप्रूवल की बात हुई थी तो दीपक पेंटल एंड टीम ने जी ई ए सी, जो genetic engineering appraisal committee India की फोरमोस्ट बॉडी है, जेनेटिकली इंजीनियर्ड ऑर्गेनिज्म को अप्रूवल देने के लिए, तो इनके पास प्रपोजल भेजा था। तो इन्होंने उस समय प्रपोजल दे दिया था और ये भी कहा था कि हाँ, हमारे टेस्टिंग में ये हाइब्रिड जो है ये कोई पब्लिक हेल्थ या सेफ्टी कंसर्न किसी भी एनिमल या ह्यूमन के लिए कॉज नहीं करता है, ऐसा उन्होंने कहा था। लेकिन उसके बाद क्या वो मैं बता देता हूँ, भले इस करंट अफेयर में नहीं, मैं आपको बता देता हूँ। जब जी ई सी ने टेस्टिंग की थी, जी ई ए सी ने टेस्टिंग की थी, तो इन्होंने दो मेथड से टेस्टिंग की थी। एक तो कुछ कुछ केमिकल एनालिसिस या कह सकते हैं बायोकेमिकल एनालिसिस की थी जो कि इन विट्रो थी, यानी सिर्फ लैब में पेट्री डिशेज या टेस्ट ट्यूब में चेक किया था। और दूसरा उन्होंने किया था इन सिलिको एनालिसिस, इन सिलिको का मतलब होता है कंप्यूटर के अंदर, यानी इसको आप बायोइन्फॉर्मेटिक्स की एनालिसिस भी कह सकते हैं, ठीक है। अब ये जो दोनों तरीके होते हैं ये फील्ड स्टडी के इक्विवेलेंट बिल्कुल भी नहीं होते हैं। ये वाला बायोइन्फॉर्मेटिक्स वाला ये मोर और लेस एकदम से थ्योरेटिकल अप्रोच है, ठीक है, मैथमेटिक्स के ज़्यादा करीब है। और ये वाला जो दूसरा वाला है इन विट्रो, ये आप कह सकते हैं सिंपल सा केमिकल बेसिस पे या लैब में ऐसे सिंथेटिक तरीके से इसकी जांच कर ली, लेकिन पॉपुलेशन पे बड़े पैमाने पे स्टडी नहीं की। ये नहीं चेक किया कि ये वाला जो मस्टर्ड है वो अगर हम खेत में बो देंगे तो क्या इसके पॉलन से मधुमक्खियाँ मर जाएंगी, या लॉन्ग टर्म में लोग इसका तेल का सेवन करेंगे तो उनके बॉडी में कोई टॉक्सिसिटी हो जाएगी, एनिमल को हम इनकी पत्तियां खिला देंगे, खली खिला देंगे तो क्या उनको कोई रोग हो सकता है। इस टाइप की लॉन्ग टर्म स्टडी नहीं की गई, जबकि यूजुअली ड्रग्स की या कोई भी फूड की इस टाइप की लॉन्ग टर्म स्टडी की जाती है। तो जीईसी ने उस समय जो अप्रूवल दिया था उसके बाद बहुत से जो कम्युनिटी थी, साइंटिफिक कम्युनिटी या बहुत से इन्वायरमेंटल कम्युनिटी, वो सारी कम्युनिटी जो है बहुत ज़्यादा कंसर्न दिखाई थी, बहुत ज़्यादा मांग उठी थी, सुप्रीम कोर्ट वगैरह में चीज़ें गई थी। तो आज के डेट में अभी भी इस पर सवालिया निशान है डी एम एच इलेवन पे, और अभी भी इसको मंजूरी नहीं मिली है। ऐसा न्यूज में था 2018 से इसका फील्ड ट्रायल स्टार्ट हो गया है। 2019 में बात भी चली थी कि इसका सेफ्टी का कोई इवेल्यूशन का पेपर भी आया है जो कि पब्लिक आज तक नहीं हुआ है। और अभी 2020 में अभी हम कहें तो आज तक इसका कोई ओपन डेटा जो है कहीं भी अवेलेबल नहीं है सेफ्टी का। तो हम कह सकते हैं कि ये जो ये जो वैरायटी है, ये वैरायटी अभी भी मार्केट में या फील्ड लेवल पे अवेलेबल नहीं है, अभी भी एक्सपेरिमेंटल लेवल पर ही अवेलेबल है, ठीक है। अब मैं बता देता हूँ इसकी बैक में क्या टेक्नोलॉजी है, इस टाइप की वैरायटी में कौन सी टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की गई है। जाहिर सी बात है इसमें ट्रांसजेनिक टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की गई है। इसका मतलब ट्रांसजेनिक का मतलब जेनेटिक इंजीनियरिंग का इस्तेमाल किया गया। ट्रांसजेनिक्स या जेनेटिक इंजीनियरिंग, ये सारे टर्म क्या हैं? देखिए क्या होता है, हम किसी ऑर्गेनिज्म के अंदर बाहर से कोई और जीन डालें, ह्यूमन के अंदर हम लाएं किसी इंसेक्ट की जीन डाल दें, ह्यूमन के अंदर किसी मंकी की जीन डाल दें, तो ये हो जाएगा ट्रांसजेनिक्स या जेनेटिक इंजीनियरिंग हो जाएगी, ठीक है। तो ट्रांसजेनिक्स का इस्तेमाल किया गया है, इस पौधे में बाहर से बैक्टीरिया की कुछ जीन्स डाली गई हैं। अब हम देखते हैं कौन कौन सी जीन डाली गई हैं। पहली जीन का नाम है बार जीन, दूसरी बारनेज और तीसरी बार स्टार जीन। ये तीन टाइप की जीन्स डाली गई हैं। अब इनमें जो है बारनेज और बार स्टार, यहाँ पे एन होना चाहिए, बारनेज एंड बार स्टार जीन जो हैं वो आइसोलेट की गई हैं एक बैक्टीरिया से जिसका नाम है बैसिलस एमाइलो लिक्विफेसियंस। तो ये बैक्टीरिया से ये वाली दो जीन डाल दी गई, और जो बार जीन है वो तीसरे बैक्टीरिया से ली गई है जिसका नाम है स्ट्रेप्टोमाइसीज हाइग्रोस्कोपिकस। तो आपको बिल्कुल बैक्टीरिया का नाम याद रखने की ज़रूरत नहीं है यहाँ पे, लेकिन आपको जीन का नाम याद रखना ज़रूरी है और जीन क्या काम करती हैं ये भी जानना ज़रूरी है। UPSC से सवाल पूछ रही है, मैंने अभी आपको जो क्वेश्चन नंबर वन था, सैंपल क्वेश्चन नंबर वन, उसमें आपको ये दिखा भी होगा। बार्नेज जीन जो है इनमें से वो क्या करती है, मेल स्टेरिलिटी काज करती है। अब ये हम मेल स्टेरिलिटी ये सब बात जो कर रहे हैं इसको क्यों कर रहे हैं, मैं आपको बताता हूँ कि इंडिया में जो मस्टर्ड हम ग्रो कराते हैं उसकी पैदावार जो है, ऐसा साइंटिस्ट कहते हैं कि फुल पोटेंशियल पे ग्रो नहीं हो रही है वो। यानी अगर उसमें कुछ हम मॉडिफिकेशन, सिंपल से मॉडिफिकेशन से करते हैं मस्टर्ड में, तो क्या होगा कि मस्टर्ड की पैदावार अच्छा खासा बढ़ जाएगी। अब क्यों ऐसा है कि इंडियन मस्टर्ड की पैदावार अच्छी नहीं है, तो मैं बताता हूँ। इंडियन मस्टर्ड जो है सेल्फ पॉलिनेटिंग होते हैं। इसका क्या मतलब हुआ, देखिए जब हम ये ह्यूमंस के केस में हमने देखते हैं कि हम ह्यूमंस के केस में कहते हैं कि शादी जो है क्लोज रिश्तों में नहीं होनी चाहिए, दूर के रिश्तों में होनी चाहिए। तो उससे क्या होता है, दूर के रिश्तों से करने से क्या होगा, पास में करने से क्या नुकसान है। देखिए ह्यूमन के अंदर क्या होता है कि जीन्स जो होती हैं, खास टाइप की जीन, मान लीजिए कोई जीन है, जीन जो कि आइज का कलर प्रोड्यूस करती है, मान लेते हैं अगर वो एक ही जीन है तो वो जो जीन है ना वो दो सेट में हमेशा पाई जाती है। अगर दो सेट में है ठीक है, अब बाई चांस जो है एक मान लीजिए फादर से आ रही है एक जीन और एक मदर से आ रही होगी बच्चे में। अब ये क्या हुआ कि ये वाली जो फादर वाली जीन जो है ना वो फॉल्टी है। अगर ये फॉल्टी जीन निकल गई तो मदर वाली तो एक जीन सही है ना, अगर मदर वाली जीन सही है तो क्या होगा कि बच्चा तब भी सही रह जाएगा, क्योंकि एटलीस्ट उसकी एक जो जीन है वो तो फॉल्टी नहीं है। लेकिन बाई चांस क्या होगा, अगर फादर जो है अपने ही किसी क्लोज रिलेटिव, अपने सिस्टर से अगर मैरी कर लेता है और बाई चांस सिस्टर के पास, जैसे फादर के पास क्या होगा, दोनों जीन जो है वो फॉल्टी हैं, फादर का है। इसी तरीके से इस फादर की अगर कोई सिस्टर होगी उससे वो मैरी कर रहा है और सिस्टर के भी दोनों जीन फॉल्टी हैं, तब तो श्योरली बच्चे के पास जो दोनों जीन हो जाएंगी वो क्या हो जाएंगी, फॉल्टी हो जाएंगी। तो ऐसे में क्या होगा कि इस फादर को रिकमेंड किया जाएगा कि आप अपने रिश्तेदारी में तो शादी कीजिए ही मत, आप किसी डिस्टेंट से शादी कीजिए। तो डिस्टेंट से शादी करने पे क्या होगा, मोस्ट प्रोबेबली इस चीज़ की प्रोबेबिलिटी कम हो जाएगी कि जिससे डिस्टेंट से जिससे शादी करेगा उसके पास दोनों जीन फॉल्टी हो, इसकी संभावना बहुत कम हो जाएगी। लेकिन जैसे जैसे अपने क्लोज रिलेशन में वो शादी करेगा तो उसके संभावना तो बढ़ती जाएगी ना कि उसकी दोनों जीन फॉल्टी हों। इसलिए दूर ही शादी करनी चाहिए, एकदम डिस्टेंट रिलेटिव या कहें एकदम से बिल्कुल भी रिलेशन ना हो वहीं पे शादी करनी चाहिए। तो पौधों केस में भी यही होता है, अगर हम पौधे में क्या करें, क्लोज रिलेटिव्स में पौधों के उनका प्रजनन कराएं, या पौधों में एक और फेनोमेना होता है, वो खुद ही आप अंदर एक ही प्लांट खुद में प्रजनन कर लेता है, जिसको कहते हैं सेल्फ पॉलिनेशन।
सेल्फ पॉलिनेशन ये क्या होता है? देखिए प्लांट में क्या होता है, पॉलिनेशन रिप्रोडक्शन कैसे होता है। प्लांट का आपने फ्लावर देखा होगा, तो फ्लावर में आपने ये वाला स्ट्रक्चर देखा होगा, बीच में ये बड़ा सा निकला होता है जो कि फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम होता है, और यहाँ पे इसे छोटे-छोटे साइड में निकले होते हैं जिन पे चिपचिपे टाइप के पदार्थ होते हैं, पाउडरी सब्सटेंस, जिसको मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम कहते हैं। मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम पे पॉलन ग्रेन्स पाए जाते हैं, पॉलन ग्रेन जो है फीमेल पे चले जाते हैं, तो यहाँ पे रिप्रोडक्शन साइकिल कंप्लीट हो जाती है, फर्टिलाइजेशन हो जाता है और अंदर बीज डेवलप होने लगता है। तो ये होता है मैं यहाँ पे प्लांट का रिप्रोडक्शन। अगर पौधा आपस में ही खुद में ही प्रजनन कर रहा है तो जाहिर सी बात है वो यही कर रहा होगा, अपनी जीन को अपने जीन से क्रॉस कर रहा होगा। तो इस तरीके से खराब जीनों के पेयर बन रहे होंगे और पौधे जो हैं वो भी बीमार पैदा होने की बिल्कुल संभावना है। लेकिन अब क्या करें कि ये वाला, इस वाले पौधे का जो पॉलन ग्रेन है उड़ के कहीं दूसरे पौधे पर जाए, मतलब दूसरे प्लांट पर जाए, सेम ही स्पीसीज, जाहिर सी बात है सेम ही स्पीसीज, और उसके फीमेल पार्ट पे गिरे, तब तो हो सकता है ना कि इसके पास अगर दोनों खराब जीन थी और यहाँ पे एक भी खराब जीन नहीं थी, तो जो बच्चे बनेंगे उनमें एटलीस्ट एक जो अच्छी जीन होगी, अच्छी जीन होगी तो वो बच्चा जो है अच्छा सर्वाइव कर सकता है। तो ये हो गया पहला वाला जिसमें खुद ही में पॉलन ग्रेन जा रहा था, वो था सेल्फ पॉलिनेशन, और दूसरा वाला जो है वो है क्रॉस पॉलिनेशन। ये दोनों चीज़, तो क्रॉस पॉलिनेशन जो है वो अच्छा है पौधों के लिए, उसके क्रॉस पॉलिनेशन करने से हेल्दी प्लांट्स बनते हैं और हेल्दी प्लांट बनते हैं उसके बैकग्राउंड का जो लॉजिक है जिसको कहा जाता है, उसको कहा जाता है हेटेरोसिस। हेटेरोसिस, हेटेरोसिस का मतलब है इस तरीके से प्रजनन हो रहा है कि उनका जेनेटिक मेकअप में डिफरेंट डाइवर्सिटी ऑफ जीन्स हो जा रही हैं। यहाँ पे डाइवर्सिटी ऑफ जीन नहीं थी, यहाँ पे एक ही जैसी जीन्स थी, लेकिन यहाँ पे डाइवर्स जीन है और यहाँ क्रॉस पॉलिनेशन से डाइवर्स जीन बनती है। तो क्रॉस पॉलिनेशन से क्या होता है, हेटेरोसिस होती है, और हेटेरोसिस से अगर जो बनेगा ऑर्गेनिज्म, जो बच्चा बनेगा वो क्या होगा, काफ़ी मजबूत होगा। तो उस मजबूती को कहा जाता है हाइब्रिड वाइगर या विगर, हाइब्रिड वाइगर, ठीक है। तो ये हो गया हाइड्रोसिस और हाइब्रिड वाइगर का कॉन्सेप्ट। तो ये हम कोशिश करते हैं कोई भी पौधा जो है वो क्या करे, क्रॉस पॉलिनेशन करे, सेल्फ पॉलिनेशन ना करे। तो नेचर ने मस्टर्ड प्लांट को क्या बनाया है, ऐसा बनाया है कि वो सेल्फ पॉलिनेशन कर सकता है मस्टर्ड वाला। तो हमारे जो हम मस्टर्ड ग्रो कराते हैं वो सेल्फ पॉलिनेटिंग होते हैं, इसीलिए उनके जो बच्चे बनते हैं वो कमज़ोर होते हैं और उनकी पैदावार कम होती है। तो हमें कुछ ऐसा सिस्टम बनाना होगा जिससे ये पौधा खुद में पॉलिनेशन ही ना कर सके। तो हम ये करते हैं कि ये कर रहे हैं कि एक ऐसी जीन डाल दे रहे हैं बैक्टीरिया से निकाल के कि पौधे का जो मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम है ना वो स्टेराइल हो जाए, यानी कि यहाँ पे पॉलन ग्रेन या तो इसका एक्सेप्ट ना हो या तो पॉलन ग्रेन जो बने वो नॉन फंक्शनल हो जाए। तो ये हो गया बार्नेज जीन का फंक्शन। अब बार्नेज जीन से जो प्रोटीन निकलती है, हम जानते हैं जीन से क्या होता है, आरएनए बनता है और आरएनए से प्रोटीन बनती है। तो बार्नेज जीन से जो प्रोटीन बनती है वो भी काफ़ी टॉक्सिक होती है। उसकी टॉक्सिसिटी को बैलेंस करने के लिए, मैं बहुत सिंप्लीफाई फॉर्म में बता रहा हूँ, उसकी टॉक्सिसिटी को बैलेंस करने के लिए बार स्टार जीन का इस्तेमाल किया जाता है। तो अगर हम नहीं इस्तेमाल करेंगे बार स्टार का तो फर्दर इसमें सीड बनेंगे ही नहीं, फर्टाइल सीड बनेंगे नहीं। तो बार्नेज और बार स्टार सिस्टम जो होता है मिला के होता है, इसीलिए हम इनको इस तरह से लिखते हैं बार्नेज और bar star, barnase bar star system. तो बार्नेज बार स्टार सिस्टम का क्या काम है? काम है ऐसे प्लांट बनाना जो कि क्रॉस पॉलिनेशन कर सकें, यानी कोई प्लांट अगर सेल्फ पॉलिनेटिंग है उसको क्रॉस पॉलिनेटिंग में हमें कन्वर्ट करना होगा तो हम क्या इस्तेमाल करेंगे, बार्नेज बार स्टार सिस्टम इस्तेमाल करेंगे। तो पहला इन्होंने यही इस्तेमाल किया है कि बार्नेज बार स्टार सिस्टम से इस प्लांट को सेल्फ पॉलिनेटिंग से क्रॉस पॉलिनेटिंग में कन्वर्ट कर दिया है। तो कॉमन सेंस के अनुसार इसकी प्रोडक्टिविटी तो बढ़ जानी चाहिए, ठीक है। लेकिन इन्होंने एक और जीन डाल दी, थर्ड जीन, जो कि है बार जीन। बार जीन क्या करती है कि एक इंजाइम निकालती है जिसका नाम आपको याद रखने की जरूरत नहीं है। इंजाइम का नाम है फास्फिनोथ्रिसिन एन एसिटाइल ट्रांसफरेज। ये क्या है, ये एक इंजाइम है और ये इंजाइम जो है वो क्या करता है, नष्ट कर देता है एक हर्बिसाइड को। हर्बिसाइड का नाम है ग्लूफोसाइनेट, या इसको कई बार कहते हैं फास्फिनोथ्रिसिन, ठीक है। यहाँ पर भी फास्फिनोथ्रिसिन है। ये क्या है, देखिए हम जब आ, क्या करते हैं, खेत में कोई फसल बोते हैं तो पौधा तो हमारा फसल तो ग्रो करती है, उसके साथ साथ और खरपतवारें भी ग्रो कर जाती हैं। अब खरपतवारों को या तो हम हाथ से उखाड़ के फेंकें या हम ऐसा कोई केमिकल डाल दें कि खरपतवार नष्ट हो जाए और हमारी फसल बच जाए। लेकिन ये जो स्टेम जिनकी सॉफ्ट होती है वो पौधे जो होते हैं वो भी हर्बिसाइड से नष्ट हो जाते हैं बहुत बार। तो ये वाला जो मान लीजिए ग्लूफोसाइनेट बहुत ही कॉमन हर्बिसाइड है, अगर हम इसको इस्तेमाल करना चाहें मस्टर्ड के प्रोडक्शन में इस्तेमाल करना चाहें तो उससे मस्टर्ड को भी नुकसान है। तो अब मान लीजिए कि मस्टर्ड की यूजुअली लोग खेती करते होंगे, वहाँ पे ग्लूफोसाइनेट इस्तेमाल नहीं कर पाते होंगे, जबकि गेहूँ चावल में इस्तेमाल करते हैं। तो गेहूँ चावल में इस्तेमाल करते हैं तो उनको मैनुअली वीडिंग करनी नहीं पड़ती। वीडिंग का मतलब वीड को हाथ से निकालना, वीडिंग करनी नहीं पड़ती है तो वहाँ पे प्रोडक्शन कॉस्ट कम हो जाती है। लेकिन मस्टर्ड में हाथ से लोग वीडिंग कर रहे होते हैं, ठीक है। अगर हमें ग्लूफोसाइनेट का इस्तेमाल करना है तो हम क्या करेंगे, पौधे में ही कुछ ऐसा जीन डाल देंगे जो कि ग्लूफोसाइनेट को नष्ट कर देगी। तो ये वाली जो जीन है बार जीन, वो ग्लूफोसाइनेट को इस एंजाइम की मदद से नष्ट कर देती है और ग्लूफोसाइनेट एक बार नष्ट हो जाएगा तो पौधा जो है उस पर अगर हम डालेंगे ग्लूफोसाइनेट तो पौधा सर्वाइव कर जाएगा। तो इस तरीके से इन्होंने क्या किया है, इस प्लांट को क्रॉस पॉलिनेटिंग बना दिया है और इस प्लांट को रेजिस्टेंट बना दिया है ग्लूफोसाइनेट या फास्फिनोथ्रिसिन के लिए। तो इन्होंने ये दो काम किया है और अभी भी ये अटकी हुई है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। पहला, दूसरा ये हमारा आर्टिकल है वो है indigenous indigenous transgenic cotton variety develop की गई हैं, जिनको कहा जा रहा था कि मोनसेंटो के सीड की अल्टरनेटिव है, अभी तक ये मार्केट में अवेलेबल नहीं है। डीयू ने, दिल्ली यूनिवर्सिटी ने क्या किया था कि कॉटन में एक जीन डाल दिया था, क्राई वन ए सी जीन डाल दिया था, जो कि इन्होंने निकाला था बैसिलस थ्यूरिनजेंसिस बीटी। इसी का शॉर्ट फॉर्म हम बीटी लिखते हैं। जब बीटी कॉटन लिखते हैं तो इसका मतलब ये हो जाता है कि बैसिलस थ्यूरिनजेंसिस से कोई जीन हमने निकाल के कॉटन में डाल दिया है। तो यहाँ पर क्राई वन ए सी जीन डाल दिया। वैसे क्राई जीन जो होती हैं वो क्या होती है मैं आपको बताता हूँ। क्राई ग्रुप ऑफ जीन्स होती हैं जिनमें कई जीन होती है, cry one A C, cry two, ऐसे करके नाम होता है, बहुत सी जीन्स होती हैं। तो क्राई जीन क्या करती हैं कि क्राई प्रोटीन निकालती है। क्राई प्रोटीन को का जो शॉर्ट फॉर्म किसका है, क्रिस्टल प्रोटीन का। तो क्रिस्टल प्रोटीन क्या होती हैं, बैक्टीरिया जो हैं बैसिलस थुरिंजिएंसिस, वो क्रिस्टल प्रोटीन निकालते हैं जिससे बहुत से इंसेक्ट को वो मार सकते हैं। अब वही वाली जीन हम उठा के अगर प्लांट में डाल देंगे तो वो प्रोटीन जाहिर सी बात है पौधों में बनने लगेगा और पौधों पे अगर कीड़े लगेंगे तो वो कीड़े मर जाएंगे। तो क्राई वन ए सी जीन क्यों डाला गया है, ताकि अमेरिकन बॉलवॉर्म इंसेक्ट को ये किल कर सके। और उसी तरीके से N B R I national botanical research institute Lucknow ने भी क्या किया है, टी एम ए ट्वेल्व जीन को डाल दिया है। कहाँ से, टेक्टेरिया मैक्रोडोंटा नाम के एडिबल फर्न से इन्होंने डाला है। फर्न भी एक टाइप का प्लांट है, फर्न आप देखते भी होंगे, कॉमर्शियली अवेलेबल है, सजावट के लिए भी इस्तेमाल होता है। टी एम ए ट्वेल्व जो है ये भी एक टॉक्सिक प्रोटीन को इनकोड करती है। ये जीन जो है एक टाइप की टॉक्सिक प्रोटीन को निकालती है जो कि वाइट फ्लाई को किल करता है। तो ये सवाल भी मैंने अभी आपसे पूछ लिया था। तीसरा article Udaipur declaration. Udaipur declaration के बारे में आप बस ये जानिए कि ब्रिक्स के मिनिस्टर जो हैं वो मिले थे उदयपुर राजस्थान में और उन्होंने उदयपुर डिक्लेरेशन को डिक्लेयर किया था। और किस लिए ये डिक्लेयर हुआ था, डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए। तो क्वेश्चन है Udaipur declaration match the following किससे ये मैच करता है, तो जाहिर सी बात है डिजास्टर मैनेजमेंट से मैच करेगा। नेक्स्ट, निर्धुर, निर्धुर या निर्धर जो भी है, ये क्या है? नीरी जो है national environmental and engineering research institute और सी एस आई आर, इन दोनों ने मिल के निर्धुर नाम का एक multi fuel domestic cooking stove बनाया है। और यहाँ पर इन्होंने लिखा भी कि नोवेल है। अब इसकी डिजाइन देखें और सर्च करें तो आपको पता चल जाएगा कि कितना नोवेल है। बात अलग है, लेकिन अभी तक तो इन्होंने लिखा है कि नोवेल है। ये फ्यूल में वुड का भी इस्तेमाल कर सकता है, उसके अलावा कोयला, काउडंग या एग्रीकल्चरल रेसिड्यूज का भी इस्तेमाल कर सकता है। और इनका दावा है कि ये फ्यूल एफिशिएंट है, एफिशिएंसी जो है काफ़ी ज़्यादा है, ट्वाइस एफिशिएंट है, तो फ्यूल जो है फिफ्टी परसेंट ही यूज करेगा और फिफ्टी परसेंट फ्यूल यूज करके ट्रेडिशनल चूल्हे से ये के बराबर हीट उत्पन्न कर सकता है। और निर्धुर को ministry of new and renewable energy ने भी मान्यता दे दी है और सर्टिफिकेशन इसे ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स बीस का सर्टिफिकेशन भी इसे मिल गया है। वर्ल्ड्स लार्जेस्ट मरीन पार्क इसके बारे में है। यूरोपियन यूनियन और चौबीस अन्य कंट्रीज ने मिल के साइन किया है एक लैंडमार्क डील, जिसमें उन्होंने कहा है one point one square kilometre of water जो सदर्न ओशियन में है उसको हम कंजर्व करेंगे। ये एक एरिया जो है वो है रॉस सी में पड़ता है, रॉस सी जो अंटार्कटिका के अराउंड है और ये वर्ल्ड का लार्जेस्ट मरीन पार्क कहलाता है। ठीक है, और क्या खास बात है कि यहाँ पे कोई भी फिशिंग अलाउड नहीं होगी। It will be set aside as no take general protection zone. यहाँ पे बिल्कुल भी फिशिंग अलाउड नहीं होगी और जनरल प्रोटेक्शन जोन इसको डिक्लेयर कर दिया जाएगा। और ये सारा जो डिक्लेरेशन है वो अगले पैंतीस सालों के लिए मान्य होगा। और ये साइन हुआ था किसके मीटिंग में? Commission for the conservation of Antarctic marine living resources. इसके बारे में हम आगे अभी देखेंगे। और ये जो एग्रीमेंट हो रहा था इसका पोजीशन चाइना और रसिया कर रहे थे, क्योंकि वही लोग इस रीजन में ज़्यादा फिशिंग करते हैं। इंटरनेशनल वाटर में पहली बार ऐसा मरीन पार्क क्रिएट किया गया है यहाँ पे, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। First marine park created in international waters. Ross Sea कहाँ है? रॉस सी अब देखिए अंटार्कटिका का मैप है, रॉस सी यहाँ पर है। इसको लास्ट ओशियन भी कहा जाता है, आखिरी ओशियन, आखिरी महासागर क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये मोर और लेस जो है ह्यूमन एक्टिविटीज़ से बहुत दूर है और इसका इकोसिस्टम जो है ना ना के बराबर छेड़ा गया है। वो इसका least altered marine ecosystem on the earth है। ये काफ़ी न्यूट्रिएंट रिच है और एंटार्क्टिक रीजन में टेम्परेचर कम है, लेकिन न्यूट्रिएंट रिचनेस की वजह से ये काफ़ी, यहाँ की प्रोडक्टिविटी काफ़ी ज़्यादा है। काफ़ी ह्यूज अमाउंट में प्लैंकटन और क्रिल पनपते हैं। क्रिल क्या होते हैं? छोटे छोटे झींगे होते हैं, बहुत ही बारीक झींगे होते हैं, आंखों से यूजुअली दिखते नहीं, बहुत ही ध्यान से देखना पड़ता है। और अगर ये ह्यूज प्लैंकटन और क्रिल को सपोर्ट करते हैं तो इन दोनों को खाती हैं मछलियाँ और अन्य एनिमल्स खाते हैं, तो जाहिर सी बात है फिश, सील्स, पेंगुइन और वेल्स यहाँ पर ढेर बड़े पैमाने पे पनपती हैं।
इसके अलावा अन्य बहुत सी वाइल्ड लाइफ वगैरह भी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा पाई जाती हैं, ऐसी यूनिक टाइप की जो कि हमारे अर्थ पे और कहीं नहीं पाई जाती हैं। रॉस सी जो है वो एक लिविंग लेबोरेटरी भी है साइंटिस्ट के लिए, क्योंकि एकमात्र वर्ल्ड का ऐसा मरीन इकोसिस्टम है जो कि ह्यूमन के द्वारा अल्टर नहीं हुआ है। तो प्रिस्टीन इकोसिस्टम मरीन टाइप का अगर साइंटिस्ट को स्टडी करनी है तो आएंगे रॉस सी पे। आगे बढ़ते हैं। Commission for the conservation of Antarctic marine living resources, जिन्होंने वो वाला साइन किया था, ये एस्टेब्लिश हुआ था 1982 में। और ऑब्जेक्टिव क्या था? अंटार्कटिक मरीन लाइफ को कंजर्व करना। इसके 25 मेंबर हैं। उसके अलावा 11 अन्य कंट्री जो हैं उन्होंने भी इस कन्वेंशन को अपनी सहमति दी है। इंडिया जो है मेंबर है और इसका हेडक्वार्टर तस्मानिया ऑस्ट्रेलिया में है। अगला आर्टिकल है सी वीड फार्मिंग के बारे में। अब ये बताइए सी वीड क्या होती है? सी वीड एक्चुअल में ना कोई खरपतवार ऐसे प्लांट नहीं होता, ये एल्गी होती है, लेकिन ये बड़े साइज की एल्गी होती है। बहुत सी एल्गी जो होती है माइक्रोस्कोपिक होती है, यानी हम नंगी आंखों से उनको इस तरीके से नहीं देख सकते सकते हैं अगर एक आध वो हो तो, ठीक है। लेकिन एल्गी जो हैं ये वाली सीवीड जो है काफ़ी बड़ी एल्गी होती है। इवन कुछ एल्गी जो होती हैं कई मीटर्स की भी होती हैं। इनमें कई टाइप की एल्गी होती हैं, जैसे कुछ रेड कलर की होती है, कुछ ब्राउन कलर की होती है और कुछ ग्रीन भी होती हैं। तो ब्राउन वाली जो है जैसे यहाँ पर है काफ़ी बड़ी हो जाती है कई बार, और ये जायंट केल्प का नाम ले लेती है, केल्प हो जाती है, तो इसको जायंट केल्प भी कहा जाता है। और ये जो है मैक्रोस्कोपिक होती हैं, मल्टी सेलुलर होती हैं और मरीन होती हैं। इनसे बहुत से प्रोडक्ट्स निकलते हैं जो कि कॉमर्शियल और हमारे कलिनरी यानी फूड के इम्पोर्टेंस के हैं और कई बार लैब में भी इस्तेमाल होते हैं। उनमें सबसे फेमस है अगार अगार। अगार अगार का क्या इस्तेमाल है? अगार अगार गलती से दो बार नहीं लिखा, उसका नाम ही अगार अगार है। तो अगार अगार जो है ये इस्तेमाल होता है थिकनिंग एजेंट के रूप में। तो आइसक्रीम थिक करना हुआ या कोई मिठाई थिक करनी हुई, कोई भी फूड थिक करना हुआ तो अगार अगार का इस्तेमाल होता है। लैब्स में साइंटिस्ट लोग खासकर जहाँ पे बैक्टीरिया फंगस वो ग्रो कराते हैं, माइक्रोबायोलॉजिकल लैब्स की मैं बात कर रहा हूँ, तो वहाँ पे जो खाना होता है बैक्टीरिया फंगस का उसको सॉलिडिफाई करने के लिए भी अगार अगार इस्तेमाल किया जाता है। उसके अलावा एल्जिनिक एसिड भी इनसे निकाला जाता है। Alginic acid usually ice cream thickener या टूथपेस्ट को थिक करने में इस्तेमाल होता है और भी बहुत से इसके यूज हैं। इसके अलावा ये सोर्स ऑफ आयोडीन भी है। ब्राउन एल्गी जो है उससे आयोडीन निकलता है जिसको हम अपने नमक में डाल के इस्तेमाल करते हैं। चाइना जो है वर्ल्ड का हाफ के करीब सीवीड हार्वेस्ट करता है और इंडोनेशिया जो है उसके बाद सेकंड नंबर पे है, 27% वर्ल्ड का ये निकालता है। फूड में इनका इस्तेमाल है, कॉस्मेटिक्स में इस्तेमाल है, ड्रग्स में इस्तेमाल है, एडिबल पैकेजिंग के रूप में इस्तेमाल होता है, कैप्सूल का जो आउटर कवरिंग है वो फर्टिलाइजर के रूप में इस्तेमाल होता है क्योंकि इनमें बहुत ज़्यादा न्यूट्रिएंट होता है, और बायोरिमेडिएशन के रूप भी इस्तेमाल हो सकता है, क्योंकि इनमें नाइट्रोजन कंटेंट वगैरह काफ़ी ज़्यादा होता है, माइक्रो न्यूट्रिएंट बहुत ज़्यादा होते हैं। तो कोई उस सॉइल है, अगर कोई ख़राब सॉइल है तो उनमें बायोरेमेडिएशन के रूप में जाइंट केल्प या ये जो सीवीड है इनका इस्तेमाल किया जाता है। अगर सीवीड जो है सड़ने लगे तो उससे क्या होता है कि हाइड्रोजन सल्फाइड रिलीज होता है, जो कि हम जानते हैं अंडे की स्मेल वाली, सड़े अंडे की स्मेल वाली ये गैस है और ये काफ़ी टॉक्सिक होती है और पॉइजनिंग भी करा सकती है ये। नेक्स्ट आ जाएगा हक्की हब्बा। हक्की हब्बा क्या है? ये थ्री डे बर्ड फेस्टिवल है, एक बर्ड फेस्टिवल है जो कि तीन दिन तक मनाया गया था। कहाँ पर मनाया गया था? ये थर्ड एडिशन था एक्चुअल में, 2017 में थर्ड एडिशन हुआ था इसका, हक्की हब्बा का। कहाँ पर हुआ था? दरोजी स्लॉथ बियर सेंचुरी, जो कि हम्पी के पास में है, बल्लारी डिस्ट्रिक्ट ऑफ कर्नाटक में। आप बस ये याद रखिए कि दरोजी स्लॉथ बियर सेंचुरी कहाँ है और इसकी क्या खास बात है, यही याद रखिए। और हक्की हब्बा जो है किस लिए है एक्चुअल में, हक्की हब्बा एक बर्ड फेस्टिवल है, इतना याद रखने की जरूरत है, क्योंकि हर साल ना इसकी लोकेशन चेंज होती रहती है। तो सबसे रिसेंट दो याद कर लिए बहुत है, 2017 की लोकेशन याद करने की जरूरत नहीं है। ऑब्जेक्टिव क्या था कि लोगों में अवेयरनेस फैलाया जाए कंजर्वेशन ऑफ बर्ड के लिए। स्लॉथ बियर के बारे में हम जान लेते हैं। स्लॉथ बियर जो है इंडियन रीजन में ही पाया जाता है, सिर्फ ये पाया जाता है इंडिया, नेपाल और श्रीलंका में। ये रात्रिचर है, नॉक्टर्नल एनिमल है और लोकली इसको कराड़ी भी कहा जाता है। ओपन झाड़ी वाले फॉरेस्ट में जहाँ पे रॉक्स हों, बोल्डर्स हों, यानी बड़ी-बड़ी चट्टानें हों, गुफाएं हों, वहाँ पर रहता है, क्योंकि ये गुफाओं टाइप के इलाकों में ही शरण लेता है। इस चूँकि रात्रिचर है तो जाहिर सी बात है इसको दृष्टि का बहुत काम है नहीं, तो इसकी पुअर विजन होती है, हियरिंग भी बहुत ही अच्छी नहीं होती है, लेकिन इसकी सेंस ऑफ स्मेल बहुत ही स्ट्रांग होती है। अब दरोजी सेंचुरी जो थी वो उन्नीस सौ चौरानवे में इस्टेब्लिश की गई थी और एशिया की सबसे बड़ी स्लॉथ बियर सेंचुरी है। स्लॉथ का करंट स्टेटस जो है आईयूसीएन के अनुसार वल्नरेबल है। साइट्स ने इसको अपेंडिक्स फर्स्ट में रखा है और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के शेड्यूल फर्स्ट में ही आता है, यानी हाईएस्ट प्रोटेक्शन इसको दी गई है। नेक्स्ट है पोलाचिरा वेटलैंड। क्या हुआ था? Twenty seventh annual waterfowl census conduct कराया गया था। वाटरफाउल सेंसस में क्या करते हैं कि वाटर बर्ड्स की संख्या लोग करते हैं, ये वॉलंटियर्स ही करते हैं। और ये कहाँ कराया गया था? पोलाचिरा वेटलैंड इन कोल्लम, केरला। आपको ये याद नहीं जरूरत, याद रखने की जरूरत नहीं कि सत्ताईसवां वाटरफॉल सेंसस क्या हुआ था, ये याद रखने की जरूरत नहीं है। बस आप याद रख लीजिए पोलाचिरा वेटलैंड कहाँ पर है, केरला में है। अब यहाँ पर क्या है, बहुत से माइग्रेटरी बर्ड्स आते हैं। उस समय पंद्रह यूरोपियन स्पून बिल्स भी देखी गई थी और यहाँ पे बहुत से यूके, स्पेन से आने वाली, जापान और ईस्ट, इन सब से आने वाली बर्ड्स भी यहाँ पर देखी जा सकती हैं। यहाँ पर आकर वो ब्रीडिंग करती हैं।
तो इस तरीके से ये हमारा लास्ट आर्टिकल था। तो इस वीडियो में मैंने आपको कुछ कुछ बेसिक्स भी समझा जेनेटिक इंजीनियरिंग वगैरह के, और कुछ कुछ अनइम्पॉर्टेंट आर्टिकल भी समझाए। तो अगले एक दो वीडियो में 2017 पूरा ख़त्म हो जाएगा। वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करते हैं, शॉर्ट में ही रोज़ रोज़ हम करके कवर करेंगे। रोज़ सुबह सात बजे, और सात बजे उठ के अगर आप ये कवर कर लेंगे तो बाकी लोग से आप सुबह ही आगे हो जाएंगे। तो कंपटीशन ऐसे ही होता है, रोज़ सुबह उठ के सबसे पहले जो करता है वही सबसे आगे जाता है। तो आप रोज़ सुबह उठिए और सात बजे पढ़िए और बाकी लोग से आगे निकलिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.